पचहत्तरवां पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस आज़ादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर सभी देशवासियों का मैं कृष्णानंद सिंह इस YouTube channel education portal Krishna की ओर से हार्दिक अभिनंदन और बधाई है। इसके बाद हम उन बेरोजगारों के लिए, बिहार के उन बेरोजगारों के लिए कुछ पंक्तियाँ समर्पित करना चाहता हूँ। वह इस प्रकार से है। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, न थक कर बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। इसके बाद तेजस्वी यादव का क्या ट्वीट है नौकरी से और उन बेरोजगार युवकों से संबंधित, उसको मैं आपके समक्ष रखने का प्रयास कर रहा हूं। अभिभावक आदरणीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी का स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पटना के गांधी मैदान से ऐतिहासिक ऐलान, और वह इस प्रकार से है कि 10 लाख नौकरियों के बाद 10 लाख अतिरिक्त नौकरियां दूसरी अन्य व्यवस्थाओं से भी दी जाएगी। इसके बाद है कि जज्बा है बिहारी, जज्बा है बिहारी, जुनून है बिहार, उत्तम बिहार का सपना करना है साकार। यहाँ से हम लोग अब आगे नौकरी से रिलेटेड क्या बातें कही गई है सीएम के द्वारा, उसको हम लोग समझेंगे। स्वतंत्रता दिवस पर संबोधन के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में नौकरी को लेकर के बड़ा बयान दिए हैं। भारत आज 15 अगस्त 2022 को आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी के 75वें वर्षगांठ पर बिहार के सीएम ने पटना के गांधी मैदान में झंडोत्तोलन का कार्यक्रम संपन्न किए। इस समय मुख्यमंत्री ने संबोधन में कहा और संबोधन के कई मुद्दों पे कहने के दरमियान में उसी बीच में बिहार में नौकरी की बात भी कही, यानी कि नौकरी से रिलेटेड उन्होंने बात भी कही। और उन्होंने पिछली बातों को याद करते हुए कहा कि डिप्टी सीएम, यानी कि जो अभी फ़िलहाल में डिप्टी सीएम है तेजस्वी यादव के उस वादे का भी अप्रत्यक्ष रूप से जिक्र किया जिसमें 10 लाख नौकरी की बात कही गई थी। सीएम ने यानी कि मुख्यमंत्री ने बिहार में बेरोजगारी की बात का जिक्र करते हुए कहा और उन्होंने इस प्रकार से कहे कि कम से कम जो 10 लाख की बात कही गई थी वह तो होगी ही होगी, इसके साथ साथ नौकरी और रोज़गार दोनों का इंतज़ाम इतना कराएंगे कि 10 लाख क्या, हम लोग हम लोगों का मन है कि इससे भी ज़्यादा यानी कि 20 लाख तक पहुंचाया जाएगा। 10 लाख क्या 20 लाख तक इस नौकरी की व्यवस्था को अन्य क्षेत्र में जो बेरोज़गारी है उसको दूर करने के लिए उस क्षेत्र में 20 लाख तक व्यक्तियों को उसमें इन्वॉल्व किया जाएगा, चाहे वह नौकरी सरकारी हो या तो फिर सरकारी से अन्य क्षेत्र में रोज़गार की बात कही गई थी। तो इस प्रकार से हम लोग देखेंगे कि आज जो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया गया और इस प्रकार से मुख्यमंत्री के द्वारा गांधी मैदान से ऐलान किया गया कि 10 लाख नौकरी क्या, इससे हम लोग आगे चल करके, आगे बढ़ करके 20 लाख तक भी नौकरी और नौकरी के साथ साथ अन्य क्षेत्र में भी रोज़गार की बात कही गई है। और वह कहाँ तक यह धरातल पर आती है बातें, वह हम लोग आगे चलकर तो ज़रूर देखेंगे। तो फिलहाल जो शिक्षकों की बहाली है सातवें चरण के अंतर्गत, तो इसमें ही लगभग देखी जाए तो दो लाख के इर्द गिर्द इसमें ही नौकरी की बात हो जाएगी। उसके बाद जो शेष बचेगा वह अन्य विभाग में भी नौकरी देने का प्रयास बिहार सरकार के द्वारा दिया जाएगा। तो बस आज के वीडियो में इतनी ही चर्चा के लिए हम लोग उपस्थित थे। बस thanks for watching, good bye.